नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आज का टॉपिक है कि एक पॉट में हम दो प्लांट मतलब अगर हम लगाते हैं तो हम क्यों लगाते हैं, क्यों हमें एक पॉट में दो प्लांट लगाने की ज़रूरत पड़ती है। तो एक तो देखने में सुंदर लगते हैं और दूसरा इसलिए हम लगाते हैं कि जैसे जब हमारे पास पॉट ज़्यादा नहीं होते तो इसलिए हम लगाते हैं। पर हम एक पॉट में जो दो प्लांट लगा रहे हैं उन्हें कैसे लगाएँ, मतलब कौन से पौधे लगाएँ एक पॉट में दो अलग-अलग तरह के जो देखने में भी अच्छे लगें। तो आज का टॉपिक यही है मेरा, तो मैं इसी बारे में आपको बताऊंगी कि एक पॉट में आप दो प्लांट कैसे लगाएं। आप मेरे इन पॉट में देख रहे होंगे कि मैंने पेंजी और डॉग फ्लावर एक साथ लगाए हैं। उस समय मेरे पास पॉट खाली नहीं थे तो इसी से ही मुझे ये आइडिया आया। तो डॉग फ्लावर ऊपर को जाता है और पेंजी जो होता है वो नीचे को फैलता है, नीचे नीचे फैलता है। और ये पॉट भी छोटे-छोटे हैं तो इसलिए मैंने इसमें एक डॉग फ्लावर लगाया है और एक पेंजी का लगाया है। और आगे ये मेरा चौड़ा सा पॉट है जो इसमें मैंने बर्बीना लगाए हैं, उसमें भी पॉट खाली नहीं था तो इसके साथ मैंने रेन लिली लगाई है ताकि बर्बीना ख़त्म हो जाए तो मैं मेरी ये जो रेन लिली के बल्ब्स हैं वो अपने आप ही हो जाएंगे। और यहाँ पे मैंने गजनिया के साथ पॉपी लगाए हैं, ये देख रहे होंगे आप। पॉपी क्योंकि ऊपर को जाएगा और गजनिया नीचे नीचे फैल जाएंगे, तो इसके इस हिसाब से मैंने ये लगा दिए हैं। और यहाँ पे मैंने डैंथस लगाया है और इसी के साथ मैंने ये कटिंग लगा दी है जीरेनियम की। जीरेनियम भी फैलेगा काफ़ी, लेकिन जो ये पॉट है वो काफ़ी बड़ा है तो डैंथस को भी जगह मिल जाएगी। और यहाँ पे ये मेरे फायर क्रैकर्स और पिटोनिया मैंने एक साथ लगा दिए हैं। जब पिटोनिया का सीज़न ख़त्म होगा तो मैं इस फायर क्रैकर्स के साथ मॉस रोज या पर्सलिन की कटिंग लगा दूँगी। तो आप देख रहे होंगे कितना सुंदर खिल रहा है ये मेरा। इस बार तो सर्दियों में भी खिलता ही रहा ये मेरा फायर क्रैकर्स, देख रहे होंगे आप। और आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि यहाँ पे ये ड्रेसिना के साथ पिटोनिया लगा है, बहुत ही खूबसूरत सा रंग है इस पिटोनिया का। लेकिन ये पिटोनिया मैंने लगाया नहीं है। जैसा मैंने आपको बताया है ना कि मैं अपने बीज ऐसे ही डाल देती हूँ तो ये पिटोनिया अपने आप से ही उग गया है। और ये आप देख रहे होंगे कि ब्रह्म कमल के साथ सीडम लगा हुआ है, ग्रीन सीडम। तो ग्रीन सीडम तो आप लगा दोगे ना ऐसे कहीं भी किसी पॉट में तो आप समर में मल्चिंग का काम भी करता है। और ये मेरे खूबसूरत से पॉपी खिल रहे हैं, तो देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। सब डबल पेटल वाले पॉपी हैं ये, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। और ये विनका के फ्लावर हैं, इसमें देखो सीड पॉट बनने लग गए हैं। विनका के साथ मैंने एक हैज भी लगाई हुई है। और नीचे यहाँ पे ये मेरे लड्डू गेंदा के छोटी-छोटी पॉट जम रही थी ना, तो वो भी मैंने लगा दिए हैं तीन पौध और जम रही हैं काफ़ी सारी पौध। और इसके साथ मैंने पिटोनिया भी लगा रखा है। पहले इसमें लड्डू गेंदा के बड़े बड़े ही पेड़ थे, अब उनका सीज़न गया तो मैंने हटा दिए हैं वो। और यहाँ पे आप गजनिया देख रहे होंगे, गजनिया के साथ जितने भी गजनिया के पॉट हैं ना ये, मैंने सबके साथ एक एक पॉपी लगा रखा है। ये थोड़ा इसलिए ज़्यादा नहीं बढ़ पाए हैं कि ऊपर से फिलॉक्स की छाया आ रही है ना इनमें तो फिलॉक्स ने ढक लिया है इनको। तो सब गजनिया, जितने भी गजनिया के पॉट है मेरे, सबके साथ मैंने पॉपी लगा रखे हैं। गजनिया नीचे को फैल रहा है और पॉपी ऊपर को बढ़ रहा है। ज़्यादा जगह होती तो मैं पॉपी के दो प्लांट लगा देती। और यहाँ पे मैंने एक ये लगाया है, कटिंग भी लगा रखी है पर्सलिन की और सदाबहार भी लगा रखा है, सदाबहार का पौधा भी। यहाँ पे ये मेरे बड़े बड़े पेड़ हैं और इनके साथ मैंने ये फ्लॉक्स की पौध लगा रखी है, देख रहे होंगे आप ऐसे। तो पौध बहुत सारी हो जाती है, उन्हें हम फेंकने का मन भी नहीं करता है, तो मैं अपने किसी भी बड़े प्लांट के साथ लगा देती हूँ। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। वहाँ मेरे मोस रोज़ के साथ मैंने जिरेनियम और पर्सलिन तीन चार तरह के लगा रखे हैं पौधे। और ये अपराजिता के साथ भी मैंने ये विंटर के फ्लावर प्लांट हैं, ये देख रहे होंगे आप, ये लगा रखे हैं। ये मेरे अपराजिता के पेड़ हैं, अपराजिता की बेल हैं। इनके साथ मैंने सर्दियों के कुछ फूल की पौधे लगाए हुए हैं। तो इस तरह से आप भी लगा सकते हैं। और इन एस्टेसियम के साथ मैंने फ्लॉक्स लगा रखा है। तो ऐसे मतलब इस तरह से पौधे मिक्स मैच करके लगाएँगे ना आप, तो जो देखने में भी खूबसूरत लगेंगे। और यहाँ ये मेरे मधुकामिनी का पेड़ है, इसके साथ भी ये वो पौधे हैं जो दस दस रुपए की पौध लाए थे ना, वो पौधे अभी इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं हो रही है इनकी, पता नहीं क्यों। खाद पानी तो सब मिल ही रहा है। और ये कनेर के साथ मैंने पर्सलिन और मोसरोज दोनों की कटिंग लगा रखी। और ये फिस्टेल कैक्टस है, तो इसके साथ मैंने सीडम लगा रखा। सीडम आप इस समय किसी भी प्लांट के साथ लगा देंगे तो मल्चिंग का काम भी करता है। और यहाँ मेरे क्रोटन है, जितने भी क्रोटन है मैंने सबके साथ ये पर्सलिन मोस रोज की कटिंग लगा रखी है, टैंगल हार्ट लगा रखी है। और यहाँ पे मैंने ये जिरेन ओ सॉरी जीनिया के पौधे भी लगाए हुए हैं। देखो कलियाँ आने लग गई, ये मैंने काफ़ी पहले लगा दिए थे, कलियाँ आ गई है इनमें, बस अब फूल खिलने वाले हैं। तो इस तरह से आप भी लगा सकते हैं। अगर आपके पास एक पॉट है तो उसमें दो प्लांट लगा सकते हैं अच्छे से। और यहाँ पे ये मेरी क्रिपिंग चार्ली मैंने सॉन्ग ऑफ इंडिया के साथ लगा रखी है। मैंने सारी हटा दी थी, इसके पत्ते ख़राब हो गए थे तो मैंने। तो दोस्तों अगर आपके पास भी कम जगह है और कम पॉट है और आपको फूल पौधों का काफ़ी शौक़ है तो इस तरह से एक पॉट में आप अपने दो पौधे दो प्लांट लगा सकते हैं और अपना शौक़ बरकरार रख सकते हैं। और अब गर्मियों में तो मेरा कोई भी पॉट ऐसा नहीं होगा जिसमें मैं पर्सनल और मोस रोज़ की कटिंग नहीं लगाऊंगी। तो मल्चिंग भी हो जाएगी बड़े-बड़े प्लांट्स के लिए, और दूसरा कि उनमें इतने सुंदर सुंदर फूल खिलते हैं जो देखने में भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। तो दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए और आपके प्यार और स्नेह के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।